आई आई माँ ज्ञानमती आई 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 माँ ज्ञानमती आई, भक्तों के साथ श्रावकों के साथ आई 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 माँ ज्ञानमती आई है, जिनका हमें।
बंधुओं, हमारा और आपका सौभाग्य है कि आज गणिनी प्रमुख श्री ज्ञानमती माता जी हमारे और आपके बीच में विराजमान हैं, जिनका अभिनंदन स्वयं देश के सर्वोच्च नागरिक कर रहे हैं। उनका अभिनंदन संपूर्ण विश्व की jain samaaj, अजैन समाज मिल करके, क्योंकि माता जी के व्यक्तित्व और कृतित्व को शब्दों में नहीं बांधा जा सकता है, वो शब्दों में बांधने से भी अब ऊपर है। ऐसी माता जी हमारे बीच में विराजमान हैं। अभी हम उनकी पिच्छी परिवर्तन कराने का भी सौभाग्य हम सभी मिलकर प्राप्त करेंगे। तो पूज्य माता जी के चरणों में हम शत शत अभिनंदन करते हैं। इस चातुर्मास के समाप्ति की बेला पर अभी पिच्छी परिवर्तन करेंगे। सभी लोग बोलिए गणनी प्रमुख श्री ज्ञानमती माता जी की।
आज यहाँ जो सभा एकत्रित हुई है, ये पिच्छी परिवर्तन समारोह की सभा एकत्रित हुई है और ये हमारे jain samaaj में, साधु और श्रावक समाज में बहुत बड़ा महत्वपूर्ण कार्यक्रम होता है, जब साधुजन अपनी पिच्छिका परिवर्तित करते हैं, पुरानी पिच्छिका श्रावक को देते हैं और श्रावक के हाथ से एक नई पिच्छिका अपने पास रखते हैं। हर चीज़ की अपनी एक मर्यादा होती है, सीमा होती है और पिच्छिका को भी लगातार लंबे समय तक न रखकर और उसमें नई पिच्छिका का परिवर्तन करके पुरानी पिच्छिका श्रावक के घर में पहुंचती है। आज हम सबको ऐसा महान सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। हमारे बीच में डॉक्टर किंशुकी jain फरीदाबाद से पधारी हैं अपने माता-पिता के साथ में। ये डॉक्टर किंशुकी jain है, जरा एक बार इनका ताली बजा दें। इन्होंने एमबीबीएस किया, एमडी किया और डीएम किया और पेन थेरेपी में ये स्पेशलाइज्ड हैं और एम्स में अपनी सेवाएं देती हैं। तो ऐसे हमारी jain samaaj की ये गौरव है, इनके लिए पुनः एक बार ताली बजाएं। ऐसी प्रतिभाएं हमारी समाज में अपने धर्म को भी आगे बढ़ाते हैं, सेवाएं भी देते हैं। ऐसी डॉक्टर किंशुकी jain, उनके साथ आज उनके माता-पिता और उनके भाई भी पधारे हैं। आज इन्होंने पूज्य गणिनी प्रमुख श्री ज्ञानमती माता जी को पिच्छिका भेंट करने का सौभाग्य प्राप्त किया है, इसलिए एक बार और दोबारा इनके लिए ताली। किंशुकी जी को बताना चाहेंगे, हमारे मुनिका जी भी डॉक्टर हैं, हमारे मनोरमा जी की बहू हैं। हाँ, गंगाराम हॉस्पिटल में ये भी अपनी सेवाएं देती हैं और उनके पतिदेव राहुल जी हैं और सासू जी जो मनोरमा जी हैं, माता जी के अनन्य भक्त, ये भी अपनी सेवाएं समाज में डॉक्टर के रूप में प्रदान कर रही हैं। ऐसी महिलाओं की ये शक्ति है महिलाओं का योगदान है, महिलाओं की बुद्धि है, प्रतिभा शक्ति है, जो आज हम सबके बीच में सामने आती है। पूज्य माता जी इन सब महिलाओं की प्रतिभाओं की एक शिरोमणि बनकर के पूरे विश्व के समक्ष अपने ज्ञान से महिला शक्ति का प्रदर्शन कर रही हैं। ये प्रदर्शन अभी राष्ट्रपति भवन में भी हुआ। अभी हमारे विजय विजय जी ने भी बताया और हमारे विजेंद्र जी ने भी बताया कि किस प्रकार से महामहिम जी ने पूज्य माता जी का समादर और सम्मान किया है। तो बंधुओं, आज के पिच्छिका परिवर्तन में हम सब लोग सहभागी बनकर के पुण्यर्जित करेंगे और आज ये समापन की बेला आ रही है। अब अभी 25 तारीख को माता जी के यहाँ से विहार होने की बेला आ रही है और लगभग विहार होना निश्चित ही है, पूरी संभावना है। हमारे संपत्ति जी आ गए हैं और ये विहार कराते हैं, किसी को रोकना हो तो इनको पकड़ लेना। तो पूज्य माता जी अभी 24 और 25 तारीख को यहाँ पर जो जो कीर्ति स्तंभ बने हैं, एक आचार्य श्री शांति सागर जी महाराज का कीर्ति स्तंभ है जो पूज्य माता जी के गुरुनाम गुरु हैं, और एक कीर्ति स्तंभ हम लोगों ने अपनी जीत से बनाया है, हमारे अतुल जी ने, जैन सभा के लोगों ने और jain samaaj के सभी भक्तों ने, वो है पूज्य गणेशी ज्ञानमती माता जी का कीर्ति स्तंभ। जब ये बात आई कि हम प्रमोद जी आए प्रपोजल लेकर स्वामी जी के पास, हमारे जैन सभा के सब लोग बैठे कि हाँ इस क्षेत्र पर एक माता जी का कीर्ति स्तंभ होना चाहिए, तो आप माता जी की भावनाओं को, सच्ची और पवित्र भावनाओं को सुने। माता जी को कहा गया कि हम आपका यहाँ नाम का कीर्ति स्तंभ बनाना चाहते हैं। पूज्य माता जी ने सबसे पहले उस चीज़ को निरस्त किया, बोला कि नहीं, हम अपना कीर्ति स्तंभ बनाने की कोई ऐसी भावना नहीं रखते हैं। फिर भी जब सब भक्तों ने अपनी भावना को बढ़ाया और कहा, तो माता जी ने एक शर्त रखी कि यदि आप हमारे गुरुनाम गुरु का कीर्ति स्तंभ बनाते हो पहले, तो मैं फिर इस बात की स्वीकृति तो क्या देती हूँ, लेकिन आपको जो करना आप करो, लेकिन हमारे गुरु का पहले कीर्ति स्तंभ बनना चाहिए। और आज हम देख रहे हैं कि प्रपोजल था एक कीर्ति स्तंभ का, अतुल जी, है ना, और क्षेत्र की कीर्ति, क्षेत्र का वैभव ऐसा बढ़ा कि भगवान भरत के आजू बाजू में दोनों कीर्ति स्तंभ, यानी कि एक की जगह दो कीर्ति स्तंभ बनकर के रेडी हो गए हैं। उसमें आचार्य शांति सागर जी महाराज की बिल्कुल आदम कद, यानी कि जितने बड़े थे अवगाहना प्रमाण, उतनी बड़ी प्रतिमा, और उनके ओरिजिनल बॉडी के शेप में, जहां उनकी बॉडी माथे पर सल है तो उस प्रतिमा पे भी सल मिलेगा, ऐसी ओरिजिनल दिखने वाली वो प्रतिमा पूज्य स्वामी जी ने बुलवाई है, कोल्हापुर के साउथ से बनती है, और वो प्रतिमा उस कीर्ति स्तंभ में विराजमान होगी। और ये देश का पहला ऐसा कीर्ति स्तंभ होगा जहां पर इतनी बड़ी आचार्य गुरुवर की प्रतिमा विराजमान हुई होगी।
आचार्य महाराज की प्रतिमाएं तो और भी जगह विराजमान है, स्मारक के रूप में भी विराजमान है, लेकिन कीर्ति स्तंभ के रूप में यह पहला कीर्ति स्तंभ है जब इतने बड़े छह फुट के आचार्य शांति सागर जी की प्रतिमा उसमें विराजमान होगी। इसके साथ ही पूज्य माता जी का कीर्ति स्तंभ भी बनकर के पूरी तरह से रेडी है और उसमें चरण की स्थापना होगी। तो ऐसे दोनों कीर्ति स्तंभ का कार्यक्रम 24 तारीख और 25 तारीख को यहाँ पे रखा गया है। 24 तारीख को प्रातः 8 बजे से है, 25 को भी है। पहले दिन यागमंडल विधान वगैरह प्रारंभिक क्रियाएं होंगी और दूसरे दिन प्रतिमा की स्थापना और चरण की स्थापना, ये दोनों कीर्ति स्तंभ के समक्ष होगी और ये दोनों ही कीर्ति स्तंभ पूजनीय बन जाएंगे और वंदना के योग्य हो जाएंगे। तो बंधुओं, और 25 तारीख को ही मध्याह्न काल के बाद माता जी के मंगल विहार का आ, पूरी संभावना है, उनकी भावना है कि मैं यहाँ से विहार करके लाल मंदिर पहुँचूँ और उसके बाद में आगे कैलाश नगर, ऋषभ विहार आदि होकर के आगे हम आ, आ, हस्तिनापुर की ओर प्रस्थान करते जाएंगे। तो ये माता जी के आ, उपस्थिति में, सानिध्य में, आचार्य श्री अनेकांतसागर जी महाराज के सानिध्य में ये आज की धर्म सभा सफल हो। इन्हीं मंगल भावनाओं के साथ सभी को जय श्री।
अनेकांत सागर महाराज जी के चरणों में नमोस्तु नमोस्तु। ज्ञानमती माता जी वंदनामी वंदनामी, पूरे संघ को वंदनामी और वंदना स्वामी जी को। आज सुबह की बात है, आज माता जी जब यहाँ से अग्रवाल मंदिर के लिए विहार कर रही थी तो माता जी बोली, अतुल तुमने सबसे ज़्यादा मुझे परेशान किया है। अब मैं तो बिल्कुल चकित रह गया कि ऐसा मैंने क्या कर दिया। माता जी कह रही तुमने मुझे बहुत घुमाया है, इतना परेशान किया घुमा घुमा करके कि मैं बस तुम्हें बता नहीं सकती हूँ। तो मैंने कहा माता जी अब आप थक गई हो, यहीं पर ही विराजमान रहो, कहाँ जा कहाँ रही हो हस्तिनापुर के लिए, फिर आप चक्कर में लगी हुई हो, प्रोग्राम तो आप ही बना रही हो जाने का, परेशान हो रहे हो आप, हम तो चाह रहे हैं आप यहीं पर ही रहो स्थायी रूप से अब। और यही मैं बार बार कहता रहूँगा माता जी को। और अभी जीवन भाई ने कहा पच्चीस तारीख को माता जी का विहार है, अभी तो पच्चीस तारीख बहुत दूर है, किसने देखी है, अभी तो बहुत दूर है। एक एक दिन माता जी, अभी तो कीर्ति स्तंभ तैयार हो रहा है, अभी लगेंगे एक हफ्ता इसके अंदर और स्थापना में। और माता जी ने ये वचन दिया है कि जब तक कीर्ति स्तंभ नहीं तैयार हो जाएगा ये जाएंगी नहीं। और हमारा जैन सभा का ये उद्देश्य है कि कीर्ति स्तंभ कभी भी तैयार नहीं होगा। सर्दी बहुत है, बिहार संभव नहीं है ऐसे में, तो हम तो अभी भी निवेदन यही करेंगे कि माता जी अभी थोड़ा और रुक जाओ, थोड़ा और रुक जाओ, थोड़ा और रुक जाओ, अभी मन नहीं भरा हमारा। होली तक, होली तक की आवाज़ है माता जी। बस बच्चों की हट है, बच्चों का प्यार है, बच्चों का मोह है आपसे।
आप ही यहाँ की माँ हो, आप ही इस क्षेत्र की माँ हो, आप ही सबको, आपको यहाँ से जाने के बाद ये पूरा क्षेत्र, पूरी सभा अनाथ की तरह हो जाएगी। तो आप अभी रुक जाओ, हम तो यही निवेदन करेंगे आपसे। वंदना भी माता जी।
वो धन्य भाग्य हमारे हुए कि पूज्य माता जी का पदार्पण इस भरत क्षेत्र पर हुआ। जब तो ये स्कूल था, स्कूल में हुआ, लेकिन आज वो क्षेत्र भरत क्षेत्र के नाम से सारी दुनिया में जाना जाना है। मैं आप सभी से अनुरोध कर रहा हूं, अभी स्वामी जी ने भी और जीवन जी ने भी, दोनों ने एक ही बात कही कि लगभग, तो लगभग शब्द में चार दिन है, अभी तो बहुत टाइम लगेगा। लगभग तो सब होता है। जब माता जी ने बिल्कुल ये कह दिया था कि विहार होना है, और मैंने देखा यहाँ से स्वामी जी ने वो टेम्पू भी मंगा दिया, सामान भी हो गया, चटाई भी रखी गई, सब चीज रखी गई, लेकिन जब माता जी भरत स्वामी के ध्यान में बैठी तो वो ना की जगह शब्द निकले हाँ में। तो ऐसा ही एक चमत्कार फिर होगा जब 25 तारीख को हम सब लोग बैठे होंगे और पूज्य माता जी भगवान भरत के चरणों में बैठी होंगी और उनके मुंह से फिर सरस्वती माँ विराजमान होंगी और पूज्य माता जी फिर एक बार हाँ बोलेगी।
माता हो माता ज्ञानमती माता, तुम सबसे हो प्राचीन, माँ तुम सबसे हो प्राचीन।
माता हो माता ज्ञानमती माता, तुम सबसे हो प्राचीन, माँ तुम सबसे हो प्राचीन।
विश्व विभूति विश्व शांति मणि, निज पर के हित में होली, निज पर के हित में होली।
तालियां।
माता हो माता ज्ञानमती माता, तुम सबसे हो प्राचीन, माँ तुम सबसे हो प्राचीन।
आचार्य वीर सागर महाराज की जय। सप्तम पट्टाचार्य अनेकांतसागर महाराज की जय। गणिनी प्रमुख ज्ञानमती माता जी की जय। आर्यिका चन्दनामती माता जी की जय। समस्त आर्यिका संघ को वंदामी, क्षुल्लक जी को इच्छामी, स्वामी जी को वंदना, सभी को जय जिनेन्द्र। मेरे को अभी अभी एकदम इतनी बिहार की खबर सुन कर के बड़ा दुख हो रहा है कि हमने जो शक्ति एकदम माता जी से महिला संगीत संगठन को करने की मिली, अभी तो हमने शुरू ही हुए थे सबको इकट्ठा करके महिलाओं को, आपकी शक्ति यहाँ पर मिली। अभी आप कुछ और रहती तो संगठन और ज़्यादा मजबूत हो जाता, क्योंकि पहले से संगठन बिखर गया है। अभी हमने आपके जन्म जयंती पर सारे संगठन को दिल्ली को मजबूत किया। अभी फिर से आपके सामने सत्रह तारीख को एक बार फिर मजबूत हुआ। अभी हम सोच रहे थे आपके सामने हमारी दो तीन और सब मिलना जुलना हो जाता तो संगठन मीटिंग हो जाती तो संगठन काफ़ी मजबूत हो जाता, सभी को प्रेरणा मिलती। लेकिन स्वामी जी कह रहे हैं कि वहाँ पॉल्यूशन नहीं है, ये बात भी सत्य है कि पॉल्यूशन तो यहाँ दिल्ली में बहुत हो रहा है और वहाँ नहीं है। तो माता जी कोई बात नहीं, आप कैलाश नगर में एक मीटिंग और रख लेना, सब कैलाश नगर में इकट्ठे हो जाएंगे, वहाँ पर एक अच्छा सा संगठन को मजबूत करके जाना, एक दो जगह और मीटिंग अच्छी, दिल्ली को छोड़ते एनसीआर तक आप मीटिंग रखती रहना तो संगठन थोड़ा मजबूत हो जाएगा। क्योंकि मैं तो अपने संगठन को मजबूत करने की कहूँगी, क्योंकि फिर से मेरे को अभी राष्ट्रीय महामंत्री के साथ दिल्ली का अध्यक्ष चुना गया है, तो आपकी शक्ति के अनुसार ही मैं इसको एकत्रित और इकट्ठा करके मजबूत कर पाऊँगी। यही मेरी भावना है कि आपकी प्रेरणा मेरे को मिलती रहे।
मानिए हमारी महिला संस्था महिलाओं की मसीहा है आर्यिका ज्ञानमती माता जी। आप सभी जानते हैं दिल्ली में 25 साल पहले कोई लेडीज़ को कोई जानता भी नहीं था कि महिला भी कभी आगे आ सकती है, इस तरह माइक पे खड़े होके बोल सकती है। और ये सब चीज़ें हमने, इतने लोग आए और चले भी गए, लेकिन हमें कभी नहीं माइक का मौका मिला, हम उठा ही नहीं पाते थे माइक। ये सब माता जी की देन है कि महिलाओं को इतना आगे बढ़ाया। दिल्ली की हर हर महिला किसी भी संस्था में हो, लेकिन वो निकली है अखिल भारतीय महिला संगठन, जो माता जी ने हम सबको ज्ञान दिया, हम सबको आगे बढ़ाया, हम सबको घर से निकाला। एक एक महिला आज निकल के हम सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक हर क्षेत्र में अपना नाम अपनी जगह कमा रहे हैं। और पुरुष लोग भी हम लोगों को अपने साथ लेके चलते हैं, वो जानते हैं कि महिला शक्ति को सशक्त करना jain samaaj की। अभी कुछ दिन पहले ही एक वीडियो माता जी का कल परसों ही मैंने पढ़ा था, देखा, उसमें महिला सशक्तिकरण के लिए माता जी ने इतना अच्छा बोला और मैंने उसको शेयर भी किया हर जगह। तो हम महिलाओं की शक्ति के लिए मैं क्या बोलूं, बस ये यहाँ से जा रही हैं, हस्तिनापुर दूर नहीं है, लेकिन हमारी गृहस्थ जीवन बहुत दूर है, हम लोग जल्दी जल्दी नहीं जा पाते। ऐसा आशीर्वाद दे माता जी कि जब भी मन दौड़े हम फटाफट हस्तिनापुर पहुँच जाएं। और मनोरमा जी जब जब आदेश करेगी हमें कि सस-, हमें जाना है, हस्तिनापुर चलना है, दर्शन करना है, तो बीड़ा उठाएगी तो हम सब उनका साथ देंगे, ऐसी मेरी भावना है।
108 शांति सागर मुनिराज की जय। जय बोली सप्तम पट्टाचार्य अनेकांतसागर जी महाराज की जय। जय बोले परम पूज्य आर्यिका श्री 105 ज्ञानमती माता जी की जय। समस्त संघ की जय। सभी मुनियों की जय, सभी त्यागियों की जय।
दिल्ली में माता जी का आगमन होना, यह हमारे को निधि प्राप्त हो जाती है, उससे कम नहीं है। माता जी का हमेशा एक ही संदेश है, हम यहाँ पर शांत नहीं बैठेंगे, कुछ ना कुछ कार्य करते रहेंगे। और कहते हैं कि कुशल कारीगर वही होता है जो भवन को एक एक ईंट करके सजो कर उसका निर्माण कर देता है। कभी किसी ने यह नहीं सोचा था कि जहां पर हम आज सब एकत्रित हुए हैं, भरत स्थली, जिनका नाम परम पूज्य आर्यिका ज्ञानमती माता जी ने रखा, जो कि निशी मंदिर के नाम से और jain हैप्पी स्कूल के नाम से दिल्ली में प्रसिद्ध थी, आज उस इस भूमि को इतना अनमोल बना दिया कि जिस प्रकार भरत जी ने कैलाश पर्वत पर रतनमयी मंदिर बनाकर और वहां पर देव पुंजों की स्थापना कर दी, ऐसा यह यहाँ पर भरत भगवान स्वामी जी का मंदिर बनाया और ध्यान केंद्र के अंदर 24 रतनमयी प्रतिमा जो विराजमान कर दी, यह बड़ा सौभाग्य का बात है। सभी दानवीरों का, सभी कार्यकर्ताओं का, सभी श्रावकों का और हम जैसे सब एकत्रित होते हैं प्रतिदिन, उन सभी को बहुत बहुत अनुमोदना है कि जिन्होंने यह माता जी का स्वप्न को साकार कर दिया। माता जी, मैं एक आपसे अनुरोध और करना चाहूँगा, इस पावन दिन पे माता जी जो भी पुण्यशाली परिवार होंगे, जो माता जी को पीछी देंगे और जो माता जी की पीछी को ग्रहण करेंगे, वह बहुत बहुत भाग्यशाली व्यक्ति होंगे। आज उनकी तो लॉटरी निकल ही गई है। माता जी, आपसे एक अनुरोध है और है, अभी स्वामी जी बोल रहे थे कि दिल्ली है, माता जी का एक नया पुत्र अतुल जी हैं और पुराने पुत्र प्रदुमन jain भी हैं। नया तो हमेशा चमकता है, पुराना जो है छुप जाता है। माता जी चमक गया है पुराना, बस ठीक है, बस तो इसका मतलब मैं मन के अंदर जो दुविधा थी वो मेरी खत्म हो गई। ओल्ड is gold है, यह सही है। माता जी, जैसे आपने स्वामी जी बताया कि हस्तिनापुर की एक सीमा दिल्ली है, दिल्ली भी हस्तिनापुर के अंदर आता है। और आपकी जानकारी हेतु रिवाड़ी जो है वह अंतिम सीमा है हस्तिनापुर की, और आपके द्वारा ही श्री 1008 शांतिनाथ भगवान का एक छोटा सा स्वप्न जो आपने हमको दिया था और श्रावकों को दिया था, माता जी वह भी तैयार हो गया है। आपकी दृष्टि जिस प्रकार भरत चक्रवर्ती के ऊपर यहाँ पर पड़ी है, माता जी एक छोटी सी छोटी सी झलक, बड़ी झलक नहीं कह रहा, यहाँ कर जो भरत का 100% है उसका मात्र 1% हमको भी दे दो। और धारूहेड़ा मा, माता जी अभी स्वामी जी आप बता रहे थे 150 किलोमीटर है दिल्ली से हस्तिनापुर और 70 किलोमीटर 80 किलोमीटर है धारूहेड़ा। मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आचार्य अनेकांत सागर महाराज के साथ संघ के साथ और माता जी के संघ के साथ, यदि हमारी तो भावना है, पता नहीं कब पूर्ण होगी, और आप सभी संघों का तन मन धन से जितना भी बन सकता है उसको हम प्रयास करेंगे और आपकी द्वारा जो भगवान वहाँ पर विराजमान किए हैं उनकी कीर्ति दुनिया तक पहुँचे, ये ऐसी मंगल भावना से मैं सबको धन्यवाद और शुभकामनाएं देता हूँ। और आप जब तक माता जी यहाँ पर हैं, मैं सभी से निवेदन करूँगा, चाहे आप धन से यहाँ पर आएँ तो ठीक, नहीं तो मन से आप यहाँ पर समझ के चलें कि मेरी उपस्थिति लगनी चाहिए।
हम स्वागत करते हैं, अभिवादन करते हैं।
भव्यात्मा, इस अवसर काल में सर्वप्रथम इस पिच्छिका को ग्रहण करके और जैनेश्वरी दीक्षा लेने का प्रारंभीकरण तीर्थंकर, प्रथम तीर्थंकर भगवान श्री ऋषभदेव ने जहाँ पर किया, जहाँ पर जैनेश्वरी दीक्षा लेकर ध्यान में खड़े हुए, उसी का नाम हो गया प्रयाग। प्रकृष्टो वा कृतस्त्यागः प्रयागस्तेन कीर्तितः। पुनश्च एक हजार वर्ष बाद भगवान को प्रयाग में ही केवल ज्ञान हुआ, वही समवसरण बना। तो समवसरण में सर्वप्रथम भगवान के तृतीय पुत्र भरत और बाहुबली के बाद तृतीय नंबर जिनका था, ऐसे वृषभ सेन, जिनका नाम था ऋषभ सेन, वो तृतीय पुत्र उन्होंने जैनेश्वरी दीक्षा लेकर पिक्षी ग्रहण की और भगवान ऋषभदेव के प्रथम गणधर हुए। पुनश्च भगवान की दोनों पुत्रियों ने दीक्षा ली। आर्यिकाओं में प्रथम आर्यिका दीक्षा लेकर के गणनी पद को प्राप्त हुई। तो प्रथम पिच्छिका ग्रहण करके जैनेश्वरी दीक्षा लेने का सुअवसर प्रयाग तीर्थ को प्राप्त हुआ और तीर्थ प्रयाग बन गया।
पुनश्च वहीं पर ऋषभ सेन ने और ब्राह्मी माता ने भी दीक्षा ली और वहीं से ये परंपरा चली आ रही है, अनादि परंपरा। यद्यपि अनादि है, अनादिकाल से पिच्छिका ग्रहण करके पिच्छी कमंडल लेकर ही दिगंबर jain साधु मुनि और आर्यिका अपनी चर्या का पालन करते हैं। ये पिच्छी है क्या, समझो आप। ये मयूर पंख की पिच्छी सबसे कोमल मानी जाती है। तो लिखा है कि इसमें तीन गुण विशेष हैं। एक तो ये हल्की रहती है, पंख हल्के रहते हैं, और दूसरे इतने कोमल रहते हैं कि किसी जीव को इसे बाधा न होकर के उनकी रक्षा होती है, इतने कोमल रहते हैं। और इसमें धूल और पानी लगने के बाद तुरंत सूख जाती है, झड़ जाती है, खराब नहीं होती। रुई वगैरह की और लगने से वो ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए इसमें कुछ गुण विशेष होते हैं। इसीलिए अनादि परंपरा से मयूर पंख की पिच्छिका की ग्रहण करने की परंपरा चली आ रही है। पद्म पुराण में और ग्रंथों में, यशोधर चरित आदिकों में क्षुल्लक और क्षुल्लिकाओं के लिए भी पिच्छिका का वर्णन है। ध्यान रखना, क्षुल्लक और छिलका बिना पिच्छिका के नहीं होते हैं। अभी एक परंपरा चली है, वो बात अलग है, लेकिन आचार्य शांत जी की परंपरा में और आचार्य श्री महावीर कीर्ति महाराज की परंपरा में और आचार्य श्री सुमति सागर जी तो तेरापंथी थे, उनकी परंपरा में अभी बराबर क्षुल्लक छिलकाओं को भी पिच्छी की परंपरा है। ध्यान में रखना, आगम में लिखा हुआ है, बिना पिच्छी के क्षुल्लक नहीं होते हैं। दसवीं प्रतिधारी, दसवीं प्रतिमाधारी तक पिच्छी का विधान नहीं है, ग्यारहवीं प्रतिमाधारी से क्षुल्लक और छिलकाओं के लिए अलग के लिए पिच्छी का विधान है। ये आर्ष परंपरा, आगम परंपरा और गुरु परंपरा चली आ रही है। और जब पिच्छी देते हैं गुरु तो कोई बोली ले, कुछ भी ले, लाखों की बोली हो, करोड़ों की हो, वो श्रावक से उस समय पिच्छी नहीं दिलाई जाती है, उस समय पिच्छी गुरु देते हैं। जिनको दीक्षा देते हैं, बोली लेने वाले वो गुरु के हाथ में देते हैं गुरु, और मंत्र पढ़ कर के वो, वो उसका मंत्र है, मंत्र पढ़ कर के कहते हैं पिछोपकरणम ग्रहण ग्रहण आदि, और कह कर के वो पिच्छी देते हैं गुरु। प्रथम ये पिच्छी गुरु के हाथ से मिलती है, गुरु ही उस समय पिच्छी देते हैं, गुरु के द्वारा ही ये पिच्छी कमंडलू और शास्त्र दिए जाते हैं, समझे। और इतर समय में जब पिच्छी, इसका नाम क्या है, पिच्छी परिवर्तन, पिच्छी परिवर्तन ये सभा है, तो पिच्छी परिवर्तन में श्रावकों को, श्राविकाओं को अधिकार मिलता है और वो आकर के नई पिच्छिका चाहे स्वयं बनाए, चाहे बनी वाली संघ से लें, चाहे कहीं से भी लाएं, वो पिच्छिका दे करके और उनके हाथ से पुरानी पिच्छी ले लेते हैं, समझे। ये सौभाग्य पिच्छी परिवर्तन का कभी भी श्रावकों को मिलता रहता है, चाहे जब चातुर्मास प्रारंभ में भी, चातुर्मास समाप्ति में भी और समय में भी, जैसे दीक्षा आदि के समय या अपने हमारे ये जन्म दिवस आदि के समय पर भी पिच्छिका परिवर्तन आदि के कार्यक्रम होते रहे हैं, हमेशा ध्यान में रखें। तो ये है, इसका नाम है क्या है, पिच्छिका परिवर्तन। पिच्छिका दान नहीं है, पिच्छी परिवर्तन, हमेशा ध्यान में रखना। तो ये मयूर पंख की पिच्छी, इसको देने वाले श्रावक महान महान पुण्य का संचय करते हैं। बहुत ज़्यादा लिखा है कि वो दीर्घोपजीवी और महान पुण्यशाली होते हैं। और ये क्योंकि लाखों नहीं, न जाने कितने जीवों को इसे अभयदान दिया जाता है, इसे परमार्जित करके सूक्ष्म जीव जो हैं जो नहीं भी दिखते हैं उनकी भी रक्षा की जाती है। और इसको हाथ में लेकर के सामायिक करते हैं तीनों टाइम, प्रतिक्रमण आदि करते हैं, वंदना करते हैं भगवंतों की। तो इसलिए इस पर असंख्यातों मंत्र होते हैं और न जाने कितने जीवों की रक्षा होती है। तो इतनी पूज्य और श्रेष्ठ और महान बन जाती है कि ये इतनी महान बन जाती है, जिसके घर में पहुंचती है उस घर में कभी भी धन की हानि हो ही नहीं सकती, ये नियम है, हमेशा वृद्धि होगी। बहुत इसका अपना महत्व है। तो इसलिए भव्यात्माओं, एक बात तो पीछे परिवर्तन की मैंने आपको बताई। दूसरा मैं आपको बताना चाहूँगी दो मिनट पाँच मिनट में कि कल है मगसिर कृष्णा तृतीया, आज है द्वितीया है ना आज, आप लोग जानते हैं कि नहीं महीना नवंबर, आज कौन सा नवंबर है वो हमको नहीं मालूम, क्या है आज इक्कीस नवंबर, वो हमको पूछना पड़ता है। हमें मालूम है मार्ग शीर्क मगसिर कृष्णा दूज, और कल है तृतीया। ये तृतीया का दिन हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है। अजमेर में सन उन्नीस सौ इकहत्तर में हमारी जन्मदात्री माँ मोहिनी, उन्होंने आर्यिका दीक्षा ली थी आचार्य श्री धर्मसागर जी महाराज के कर कमलों से, समझे। कल का दिन आ रहा है, सन उन्नीस सौ इकहत्तर में उन्होंने आर्यिका दीक्षा लेकर के अपने मानव जीवन को, अपने स्त्री पर्याय को सार्थक किया था। मेरी जन्मदात्री माँ, जो कि उम्र में उस समय कितनी थी, अट्ठावन की थी शायद, उनका जन्म ईस्वी सन चौदह का था, उन्नीस सौ चौदह का। तो वो आज घटना याद आ गई कि इस समय आज के दिन बड़ा संघर्ष चल रहा था अजमेर में, इतना संघर्ष हो रहा था इतना कि सब लोग आश्चर्य में से क्या होगा।
क्योंकि उनके तेरह संतान को जन्म देने वाली मेरी माँ, नंबर एक उसमें मैं हूँ, नंबर एक की संतान, समझे। नंबर नौ पे ये है, नंबर बारह में ये है। तेरह नंबर की लखनऊ में एक त्रिषा जी हैं, कल उनका जन्मदिन था तो बार बार आशीर्वाद मांग रही थी। तो और एक हमारी बहन और थी अभयमती आरिका, उन्होंने भी आरिका दीक्षा ली है, उनका नाम था मनोवती। वो हमारे और इनके बीच की थी, हमारे और इनके बीच में थी, समझे। तो तेरह में से चार ने, हाँ चार तो बाल ब्रह्मचारी रहे, नौ ने शादी की। आज उनके पौत्र प्रपौत्र आदि मिला करके एक सौ नब्बे का वंश वृक्ष बना है। कितने का? एक सौ नब्बे का वंश वृक्ष बना है। तो बात यही है कि इतने हरे भरे परिवार को छोड़कर जो वो दीक्षा ले रही थी तो बहुत बड़ा विरोध था। हमारे रविंद्र कीर्ति जी भी सबसे विरोध में आगे थे। और ये हमारे सुनंदा बैठी हैं, इनके पिता सुभाष चंद जी, और ये इंदु बहन जी थी संग में, अभी वहाँ हैं, गिरी पार्क में शायद चली गई हैं। उनके पिता प्रकाश चंद जी आदि सभी बहुत विरोध कर रहे थे, इतना विरोध कर रहे थे, कहते थे कि अगर दीक्षा दे देंगे महाराज जी तो भी हम उठा करके और हवाई जहाज़ में बिठा करके हम उठा करके घर ले जाएंगे, हम नहीं छोड़ेंगे और दीक्षा नहीं देने देंगे। बहुत विरोध हो रहा था। आचार्य धर्मसागर जी महाराज चकित थे और उन्होंने दीक्षा के लिए नारियल चढ़ाया हुआ था और उनकी बिनौरी वगैरह भी सब निकली निकाली जा चुकी थी। सेठ भागचंद जी, सर सेठ भागचंद जी सोनी, उन्होंने उनको अपनी धर्म बहन बनाया हुआ था और बहुत भक्ति और प्रेरणा और भावना के साथ में सब कार्यक्रम में आगे रहते थे। सब चकित थे, पूरा अजमेर समाज एकदम घबराया हुआ था, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा। आज क्यों घड़ी थी। आचार्य धर्मसागर जी महाराज ने उनसे पूछा, मोहिनी जी क्या होगा, क्या होगा, ये सब क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं दीक्षा के बाद में हम उठा ले जाएंगे। क्या कह रहे हैं सब, क्या कह रहे हैं आपके बेटे पोते और ये जो दामाद जमाई बेटियां, ये सब लोग क्या कह रहे हैं? वो गंभीर मुद्रा में एक ही शब्द बोली थी, बोली आचार्य महाराज ये मुझसे कि मैं इनसे, ये मुझसे है कि मैं इनसे हूँ। एक ही शब्द बोली। आचार्य महाराज मुस्कुरा दिए, बात खत्म हो गई। इतना ही उत्तर उन्होंने दिया था कि ये मुझसे है कि मैं इनसे हूँ, ये मुझसे है न कि मैं इनसे। इतनी वो दृढ़ थी और गंभीर थी। सन इकहत्तर के बाद मेरा बिहार हुआ, ब्यावर से, अजमेर से, राजस्थान से दिल्ली आई बहत्तर में। बहत्तर से लेकर पहला चातुर्मास उनका पहाड़ी धीरज पर यही दिल्ली में हुआ है मेरे साथ, समझे आप। दिल्ली में ही, और दिल्ली और हस्तिनापुर बराबर और पैदल हमारे साथ आना जाना आना जाना उनका रहा है। सन उन्नीस सौ पचासी में उन्होंने अपने समाधि पूर्वक शरीर को छोड़ा है। तो आज का दिन जो है हमें याद आ रहा है, कल का दिन उनका दीक्षा का है। हमें गौरव और प्रसन्नता है कि जिन्होंने दीक्षा लेकर के निराबाद अपनी चर्या पालन करते हुए, पदविहार करते हुए राजस्थान से दिल्ली आई, दिल्ली से हस्तिनापुर, हस्तिनापुर से दिल्ली कई बार उनका आना जाना हुआ है, अनेकों बार आना जाना हुआ है। और दिल्ली उन्होंने जब यहाँ उन्नीस सौ बयासी में तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा जी के हाथ से, करकमलों से जम्बूद्वीप ज्ञान ज्योति का प्रवर्तन हुआ था लाल किला मैदान से, जब वो साथ में बैठी थी, बहुत प्रसन्न मना बैठी थी और मेरी चर्चा होती रहती थी। तो बात यही है कि जिन्होंने तेरह संतान को जन्म दे करके आज जो कहते हैं ना संख्या घटाओ, इस पर फिर कभी हम चर्चा करेंगे। अगर हमारी jain की संख्या घटती गई, अकबर बादशाह के समय jain की संख्या चालीस करोड़ थी और आज कितनी है? आज जनगणना में चालीस लाख आई है। बताओ आप क्या होगा? ऐसे ही आप घटते जाएंगे, घटते जाएंगे, घटते जाएंगे तो आपका अस्तित्व और हमारे हिंदू समाज का अस्तित्व कैसे क्या रहेगा? सारी दुनिया में सब देश क्रिश्चियन है, मुस्लिम है, कुछ भी है, एक भारत देश ही हिंदू प्रधान देश है, जहाँ हिंदू हैं, jain हैं, सब हैं। भारत से ही कहीं भी जाकर के भारतवासी विदेश आदि में रह रहे हैं। तो ऐसे समय में जो ये घटाने की बात है, ये न समाज के हित में है, न देश के हित में है, न भारत के हित में है और न जन के हित में है। हमेशा ध्यान रखना। खैर ये विषय अलग है। अब तो मैं बता रही थी कि हमारी महिलाओं को, हमारी नारियों को शिक्षा लेनी चाहिए कि ये तेरह संतान को जन्म देकर के उनका लालन पालन करके और स्वयं दीक्षा लेकर के अपने आर्यिका जीवन पर कलश चढ़ाना, ये बहुत बड़े सौभाग्य और गौरव का विषय है। ऐसी रत्नमती माता जी के लिए भी हम विनयांजलि सभा कल संक्षेप में भले ही होगी होगी कल कल भी उनके जन्म दिवस, उनकी दीक्षा दिवस पर हमारे रवींद्र कीर्ति जी सभा का आयोजन तो करेंगे ही। तो बात यही है कि आज ये ये है रत्नमती माता जी, समझे? आपके दिल्ली में जिन्हें याद होगा तो याद होगा, हमारे बंसल जी तो परिचित थे, आपके यहाँ तो पहाड़गंज में मनोरमा जी परिचित हैं, विधान हुआ है। और पहाड़गंज में जब इंद्रध्वज विधान हुआ वो साथ में थी हमारे, बैठी थी वहाँ आपके, और बराबर पहाड़गंज और दरियागंज और सब जगह हम लोगों का उनके साथ में जाना आना रहा है। तो बात यही है कि दिल्ली के लोग बहुत से पुराने जितने भी हैं सब परिचित हैं उनसे, और हमारी मनोरमा जी तो बहुत पुरानी है, बहुत पुराने समय से जुड़ी हैं। हमारे संग में एक आर्यिका आदिमती जी थी, जो इसी परिवार की थी, उन्हीं की बहन, इनकी सासू जी उनकी बहन थी। तो इस परिवार से उनका, हमारे संघ से उनका संबंध चल रहा है, रिश्ता चल रहा है, समझे? हाँ, तो बात यही है कि और सबसे अधिक उनके आहार दरियागंज में हमारे डालमिया परिवार में हुए हैं, सबसे अधिक आहार उनके हुए हैं आहार, सबसे अधिक नंबर उनका वहाँ पहुँचता था। संघ में छोटी पड़ती थी और उस दरियागंज में डालमिया परिवार का चौका सबसे लास्ट में था, तो अधिकतम उनको नंबर आ जाता था। कहाँ आहार हुआ पूछा जाता तो कहती डालमिया परिवार में, समझे? तो बात यही है कि हमारे विजय जी भी उनसे परिचित होंगे, हमारे प्रदीप जी भी सब परिचित हैं उनसे। तो बात यह है यहाँ भी उनको रहने का सौभाग्य मिला है, क्योंकि अधिकतम हमको उनको लेकर रहने का ज़्यादातर राजा बाजार में रहना होता था, खुले <clears throat> खुले एरिया की वजह से, क्योंकि कम्मो जी की धर्मशाला में और कहीं भये तो उनको थोड़ा सा हल्ला गुल्ला सहन कम होता था। तो बात यही है कि ये पिच्छी परिवर्तन की सभा और चातुर्मास का समापन तो हमारा दीपावली के दिन हो गया। पिच्छी परिवर्तन कई बार हम अपने कमरे में कर लेते हैं, हम कहते भी नहीं हैं और हम बताते भी नहीं हैं। अपने हम, हाँ, हमको हमारे शिष्यों ने हम स्वामी जी दे देते हैं और हम अपनी शिष्याओं को दे देते हैं। स्वामी जी ने कहा नहीं, दिल्ली में ऐसा नहीं करेंगे, दिल्ली की समाज चाहती है पुरानी पीछी और हाथ में देना चाहती है, तो दिल्ली में हम सभा करेंगे। हमने कहा चलो ठीक है, सभा कर लेना। तो ये आज का दिन मैंने रखा था jain श्रावक सम्मेलन भी, तो उस पर तो कुछ बोलने का समय मिला नहीं है, अब उस पर हम फिर चर्चा करेंगे। आज के वैज्ञानिक साधनों का सदुपयोग हम और आप करते रहेंगे। जब यहाँ से हम विदेश के लोगों को पढ़ाई करा देते हैं, वहाँ लोग अभी कुछ दिन पूर्व चौदह देश के लोगों की मांग आई कि माता जी से हम समोसरण के बारे में सुनना चाहते हैं। हमारे जीवन प्रकाश जी ने व्यवस्था बना दी और हमने समोसरण के बारे में उनको सुनाया। तो बात यही है कि आज के वैज्ञानिक साधनों का उपयोग आप लोग करते रहें, इसी भावना के साथ आप सबके लिए बहुत बहुत मंगल आशीर्वाद। जिन्होंने पिच्छी परिवर्तन के लिए अवसर प्राप्त किया है उनके लिए बहुत बहुत मंगल आशीर्वाद। वो सब ये भावना भाएँ कि हमारे हाथ में भी एक दिन पिच्छी आए और हम भी जो है मुनि और आर्यिका बनकर अपने जीवन को सार्थक करें, ऐसी भावना भी भाते रहें।
श्रवण जीवन में सर्व बाह्य परिग्रहों का त्याग दीक्षा के समय कर दिया जाता है। एक ही चीज एक ऐसी है जो सदैव प्रतिक्षण साधु के समीप रहती है। साधु जो मंत्रों का जाप, स्तोत्र का पाठ, भगवान की वंदना करते हैं, मैं तो ये कहता हूँ साधु की शक्ति है पीछे।
इसमें बड़ी शक्ति है। पिछी लेके जो भी साधु जो भी बोल देता है, मैंने आज तक ये अनुभव किया है, वही हुआ है। तो ये पिछी माता जी की जिन जिन को मिल रही है उनका सौभाग्य है। इसे यही माने कि साक्षात वही साधु है। इस भाव से आप रखेंगे तो आपके मनोरथ सुनिश्चित मंत्रशास्त्र, तंत्रशास्त्र, ज्योतिष शास्त्र हर कार्य में यह सिद्ध होती है। आप लोगों के लिए मांगलिक हो। बोलो कल्पतरु शांतिनाथ भगवान की।
पीछे रे पीछे इतना बता तूने कौन सा पुण्य किया है, गुरु माँ ने खुश होकर के हाथों में थाम लिया। ओ पीछे बोलो ना है, पीछे बोलो ना, पीछे बोलो ना। मोर पंख से बनी है पीछे सुंदरता दिखलाती, अपने कोमल पंखों से जीवों के प्राण बचाते। पीछे और कमंडल का हो, पीछे का संयोग मिला है, गुरु माँ ने खुश होकर के हाथों में थाम लिया। ओ पीछे बोलो ना है, पीछे बोलो ना। मोर पंख से बनी है पीछे सुंदरता दिखलाती, अपने कोमल पंखों से जीवों के प्राण बचाते। पीछे और कमंडल का हो, पीछे और कमंडल का कैसा संयोग मिला है, गुरु माँ ने खुश होकर के हाथों में के प्राण बचाती। पीछे और कमंडल का हो, पीछे और कमंडल का कैसा संयोग मिला है, गुरु माँ ने खुश होकर के हाथों में।